दादा दादा।
नाच नचैया ताता थैया, सियासी रंगमंच पर नेताओं का स्वांग जारी है और वोटर फ्रंट सीट पर निढाल देख रहा है, जैसे वो कह रहा हो कि मैंने ऐसी फिल्म के लिए तो वोट नहीं ही दिया है। ऐसा लगता है वो न एक्टर है और निर्देशक तो है ही नहीं। विधायकों की खींचम खांच चल रही है और बसों में बंद है बेबस लोकतंत्र। अभी महाराष्ट्र का ड्रामा खत्म भी नहीं हुआ था कि झारखंड में लगता है उसी का पार्ट-2 शुरू हो गया है। और झारखंड का सियासी ड्रामा ऐसा है कि जब लगता है कि अब कुछ होकर रहेगा तो फिर मामला ठंडा पड़ जाता है, जब लगता है कि मामला शांत हो गया है तो फिर गर्म हो जाता है। पिछले दो दिन से यही हो रहा है। शनिवार को दिन भर गहमा गहमी रही, लेकिन नतीजा नील बट्टे सन्नाटा। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट केस में फंसे Hemant Soren की किस्मत का फैसला राज्यपाल को करना है और पूरा देश इस पर निगाहें टिकाए हुए है। सूत्रों वाले पत्रकार खबर चलाकर थक चुके हैं कि चुनाव आयोग ने राज्यपाल को अपनी राय भेज दी है और उसमें लिखा है कि सोरेन की विधायकी खत्म कर दी जाए, लेकिन राज्यपाल हैं कि आधिकारिक रूप से सामने आते ही नहीं हैं। इस अफरा तफरी में कहीं BJP बाजी न मार दे, इसलिए सोरेन सतर्क हैं। शनिवार सुबह Jharkhand Mukti Morcha और कांग्रेस के विधायक उनके आवास पर जमा हुए। जमा क्या हुए, बोरिया बिस्तर समेट कर आ गए। लोग अपना सामान लेकर आए थे। पत्रकारों का माथा ठनका। उधर BJP के सांसद निशिकांत दुबे ने ट्विटर पर छौंक लगाई कि ये छत्तीसगढ़ निकल रहे हैं, लेकिन पिछले दो दिन कई बार अपने को गलत साबित कर चुके निशिकांत दुबे ने अपने को फिर ट्विटर पर हीट विकेट कराया। सीएम आवास से विधायक निकले तीन बसों में। किसी ने कहा कि रायपुर जा रहे थे, लेकिन ड्राइवर ने जिधर स्टीयरिंग घुमाई वो रायपुर की तरफ नहीं थी। फिर पक्का हुआ कि ये तो झारखंड में ही खूंटी के लतरातू डैम के पास बने रिजॉर्ट जा रहे हैं। पत्रकारों ने आंख गड़ाई तो दिखा बस की एक खिड़की से सोरेन का चेहरा झलक रहा है, यानी कि BJP कहीं कोई विधायक न झटक ले, इसलिए सोरेन ने खुद कमान संभाली। Hemant Soren ने दिन भर विधायकों की पिकनिक कराई, डैम पर बोट में सैर कराई और शाम होते होते फिर Ranchi लेकर लौट आए। शाम को दिल्ली से कांग्रेस प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे भी पहुंचे। पांडे सोरेन से बात करेंगे, अपने विधायकों से बात करेंगे, दूसरे खेमे में क्या हो रहा था। शांति संयम गिरिडीह में प्रदेश BJP कार्यकारिणी की बैठक शुरू हो गई। अकेले निशिकांत दुबे ट्विटर पर डटे रहे, सोरेन पर हमले करते रहे, लेकिन ये ऐसी मिसाइलें साबित हुई जिसमें कोई पेलोड नहीं था। बैठक में सारे BJP विधायकों के फोन बंद करवा दिए गए। अगर Hemant Soren को कोई आशंका थी तो BJP की तरफ से कोई ऑपरेशन लोटस नहीं चलाया गया, कम से कम शनिवार को तो नहीं ही।
आप यूं भी कह सकते हैं कि ये ऑपरेशन के बाद की शांति थी। वो ऑपरेशन जो सोरेन ने ममता के साथ मिलकर कथित ऑपरेशन लोटस के खिलाफ चलाया था। आपको याद होगा कि कांग्रेस के तीन विधायक कुछ दिन पहले बंगाल में कैश के साथ पकड़े गए थे। कांग्रेस ने आरोप लगाया था कि ये BJP के साथ मिलकर सोरेन की सरकार गिराने की साजिश रच रहे थे। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, ये भी सोचिए। गिरफ्तारी के बाद तीनों विधायक जमानत पर रिहा हो गए। रिहा ही नहीं हुए, ये कांग्रेस की बैठक में शामिल भी हुए। अंदर खाने की खबर है कि इन तीनों ने सोरेन एंड कंपनी को पूरी कहानी कह दी है। साजिश क्या थी, कौन लोग शामिल थे। कहा जा रहा है कि सोरेन प्लस ममता बनर्जी के ज्वाइंट ऑपरेशन से ऑपरेशन कमल जहां का तहां अटक गया और इनाम स्वरूप इन तीनों विधायकों को भी माफ़ कर दिया गया। लेकिन कहते हैं ना कि दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है। मध्य प्रदेश से महाराष्ट्र तक जो हुआ उससे सोरेन कोई रिस्क नहीं लेना चाहते थे, इसलिए शनिवार को उन्होंने सुपर सैटरडे बना डाला। वो लगातार आरोप लगा रहे हैं कि गोदी मीडिया ऐसी वैसी खबरें उड़ाता रहता है, तो उन्होंने ऐसा कुछ ना हो, इसलिए उन्होंने शनिवार को ऐसे रिपोर्टरों को खूब रोमांच और सुर्खियां दी। बस इस बार नैरेटिव अपने हाथ में रखा। तीन मसले और थे, इनके नाम हैं सोरेन की भाभी और JMM विधायक सीता सोरेन, लिट्टीपाड़ा से विधायक JMM विधायक साइमन मारंडी और उनके अपने भाई और विधायक बसंत सोरेन। ये तीनों पिछले एक डेढ़ साल से सोरेन के खिलाफ बयानबाजी कर रहे हैं। सीता और उनकी बेटियों ने तो पिछले साल दुर्गा सोरेन सेना पार्टी तक बना डाली थी। डैम की सैर में ये तीनों भी तमाम JMM विधायकों के साथ नजर आए। संदेश साफ था, कोई खफा नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि JMM गठबंधन में आत्मविश्वास की बड़ी वजह यह है कि राज्य विधानसभा में इक्यासी सीटें हैं और उनके पास उनचास का सीधा समर्थन है। एनसीपी, सीपीआईएमएल और एनसीपी भी उन्हें ही समर्थन देती हैं। BJP प्लस के पास महज 28 विधायक हैं, यानी उसे अगर सोरेन सरकार को गिराना है तो 13 विधायक तोड़ने होंगे, जो कि अभी दूर की कौड़ी लग रही है। अब पटकथा का अगला हिस्सा राजभवन से लिखा जाना है। देखिए झारखंड की सियासी फिल्म क्या टर्न लेती है।